पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए अगर आपको ये Day wise series continuous 50 दिन तक चलानी है, बल्कि उसके आगे भी अगर आपको चलानी है, पहले वीडियो को लाइक कर लें, ठीक है। इसमें हम क्या करने जा रहे हैं, UP PCS का जो GS का सिलेबस है, UP PCS का हो गया, ro aro का जो GS का सिलेबस हो गया, ठीक है, इन दोनों को मिला के प्लस 2018 से लेके जब से UP PCS का पैटर्न बदला है 2018 से 23 तक का GS के पेपर्स प्लस ro aro का 2021 वाला जो पेपर है, 2023 वाला पेपर, ठीक है, जो अभी UPPSC आयोग के डायनामिक पैटर्न वाले पेपर हैं, latest वाले, प्लस जो latest में आयोग ने डेढ़ दो सालों में पेपर कराए हैं, इन सबको मिला के, मतलब पीवाई को क्या क्या 2018 से 23 तक pcs वाले, ro aro 2021 2023 प्लस पिछले दो सालों के सारे पेपर जो pcs UPPSC आयोग ने कराए हैं, प्लस official syllabus जो GS का है, इन सबको मिला के Day wise series जो है हम इसमें लाने जा रहे हैं। और इसमें करीबन पूरे GS के सिलेबस से 600 टॉपिक निकालेंगे most important वाले। डेली आपको जो है 12 टॉपिक मिलेंगे, प्लस उससे रिलेटेड पीवाईक्यू भी दिखाए जाएंगे कि उस टॉपिक की जो है अंडरस्टैंडिंग करके बहुत क्रिएटिव मेथड से जो है आपको Day wise series में जो है दिखेगा सारी चीजें। तो सिर्फ मेन मेन चीजें बताएंगे जो एग्जाम में एग्जैक्टली पूछी जाती है, ठीक है। तो टॉपिक का रिवीजन चलेगा, पीवाईक्यू से कनेक्ट करके दिखाया जाएगा आपको इसी वीडियो में और आगे वाले वीडियोज में, ठीक है। और इसके अलावा कुछ क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाएंगे, आप उसका आंसर जरूर दीजिएगा। अच्छा, मिसलेनियस का पापा वीडियो अलग से मिलेगा तो वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। current अफेयर का हम रिवीजन और पापा अलग से देते हैं, वो इसमें इंक्लूडेड नहीं है। बजट इकोनॉमिक सर्वे पापा वो भी इसमें इंक्लूड नहीं है। लेकिन बाकी GS का कंप्लीट जो स्टैटिक वाला है, बिल्कुल नया सिलेबस, डायनामिक जो पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से, और जितना पीवाईक्यू अभी भी रिलेवेंट है उन सबको मिला के most important six hundred topics हैं इसमें। वीडियो देखने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए। अभी भी जितना टाइम बचा है UP PCS 2024 प्री के लिए, ro aro 2023 का री एग्जाम प्री के लिए जो है जितना टाइम बचा है, इसमें study for civil services का सिलेक्शन मटेरियल, पेड ग्रुप के जो है exclusive recorded videos, paid quiz, test series, इन सबको लेके जो है पढ़ाई, प्रैक्टिस, रिवीजन करके आराम से कट ऑफ निकल सकता है, चाहे जैसा पेपर आ जाए, easy, moderate, tough, analytical, conceptual. RO RO 2023 का री एग्जाम का प्री प्लस मेंस, UP PCS 2024 का प्री प्लस मेंस, 2025 UP PCS का भी प्री प्लस मेंस का ग्रुप हमारा चल रहा है, यूकेपीएससी मेंस का भी ग्रुप चल रहा है, आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं। beo का भी ग्रुप चल रहा है, उसमें एडमिशन लेके सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन वाली तैयारी कर सकते हैं। बाकी एक और जो है कई सारे स्टूडेंट की डिमांड थी कि कोई ऐसा कोर्स लाया जाए जो काफी कम प्राइस में हो। रिकॉर्डेड जो वीडियोस का एक हमने सिर्फ बैच लॉन्च किया है रो aro के लिए, कंप्लीट प्री का 200 नंबर का, GS प्लस हिंदी का प्लस current affairs, सिर्फ 800 में मिल जाएगा आपको। pcs वाला जो है वो हमने लॉन्च किया है completely recorded video, GS plus C SAT plus current affair, सिर्फ और सिर्फ 1600 रुपए में इस ऐप में मिलेगा। चलिए अब Day wise series जो है देखिए, और इसके आंसर भी जरूर दीजिएगा, जो भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं डेली डेली आंसर देना है।
Day wise revision में क्लास नंबर 35 पे आ चुके हैं हम लोग। आप सभी लोग अपनी अटेंडेंस ज़रूर कमेंट कीजिएगा। हिस्ट्री में मिडवल हिस्ट्री में मुगल डायनेस्टी पार्ट नंबर फोर हम लोग करेंगे। इसमें अकबर के आगे के शासक के बारे में बात करेंगे। वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स का ये आखिरी पार्ट होगा और इसके साथ ज्वार यानी टाइड्स भी हम लोग स्टडी कर लेंगे। टाइड्स यानी ज्वार भाटा भी स्टडी कर लेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट तो है इसमें, ज़्यादा लंबा ये टॉपिक नहीं है। पॉलिटी में बजट कैसे पास होता है, इसका भाग दो हम लोग करेंगे। इसमें प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, किस प्रोसेस के थ्रू बजट पारित होता है। उन प्रोसेस के नाम हम लोग देख चुके हैं, उनको डिटेल में देखना बाकी है। एनवायरनमेंट में यूट्रोफिकेशन, अगर समय बचता है तो हम लोग इसको करेंगे। अकबर के बारे में ज़्यादातर चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। स्थापत्य, प्रशासन और कला, जब सारे मुगल शासकों को हम पढ़ चुके होंगे तो स्थापत्य, प्रशासन, कला के बारे में एक ओवरव्यू पूरा देखेंगे सभी मुगल शासकों के में ओवरऑल क्या था, और उसी में हम लोग देख लेंगे कि अकबर के समय का स्थापत्य कौन सा है और जहांगीर के समय का कौन सा है, औरंगज़ेब के समय कौन सा है, तो उसको हम लोग देख लेंगे। अब हम दूसरे रूलर पर मूव करते हैं। अकबर के बाद हम लोग पढ़ते हैं जहांगीर के बारे में। तो जहांगीर का जन्म हुआ था तीस अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर में, फतेहपुर सीकरी में इसका जन्म हुआ था। मूल नाम इसका सलीम है, प्यार से शेखू बाबा अकबर इसको बुलाता था। अब सलीम या जहांगीर, सलीम क्यों है, इसके पीछे भी एक बैक स्टोरी है। बैक स्टोरी ये है कि अकबर ये फॉलोअर था, चिश्ती सेक्ट का फॉलोअर था अकबर, ठीक है। सूफी सेक्ट में जो चिश्ती सिलसिला था उसमें जो संत थे शेख सलीम चिश्ती, शेख सलीम चिश्ती को मानता था। शेख सलीम चिश्ती के घर गया था एक बार अकबर पुत्र की कामना लेकर के, क्योंकि अकबर के बेटे नहीं हो रहे थे। तो पहले तीन पुत्रों में से एक सलीम होता है, मतलब जो पहला पुत्र होता है उसका नाम अकबर सलीम रखता है। उसका मानना था कि शेख सलीम चिश्ती के आशीर्वाद से उसका पुत्र उत्पन्न हुआ है, तो इसका नाम सलीम रखा था और शेखू बाबा प्यार से अकबर इसको बुलाता था। राज्याभिषेक इसका 1605 में हुआ था आगरा में मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी के नाम से। हमसे एक बार एग्जाम में पूछ चुके हैं कि जहांगीर की उपाधि कब हासिल की यहाँ पर जो है सलीम ने, तो 3 नवंबर 1605 में आगरा में मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि से राजाभिषेक इनका हुआ था। पूरा नाम नूरुद्दीन मोहम्मद सलीम जहांगीर। इसके पिता अकबर और माता जोधाबाई या हरकाबाई, जो भी आप मान ले, जो भी नाम मान ले, मरियम उज़्ज़मानी या फिर जोधाबाई हरकाबाई से उत्पन्न अकबर के संतान। विवाह इसका पहला अम्ब या फिर जयपुर के राजा भगवान दास की पुत्री और राजा मान सिंह की बहन मानबाई से हुआ था और दूसरा विवाह उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई से हुआ था। हमने शायद कल भूलवश आपको जगत गोसाई अकबर की पत्नी बता दिया था, वो भूल क्षमा की जाए, भूल सुधार करें इसमें। दूसरा विवाह जो जहांगीर का हुआ था ये उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई से हुआ था। अब्दुल्ला खान जिसे फिरोज जंग, फिरोज जंग की उपाधि जहांगीर ने दी थी, 1611 में हुए युद्ध में अमर सिंह के पुत्र करण सिंह से पराजित हुआ था।
1615 में मेवाड़ की संधि हुई थी। जहांगीर के समय में सबसे महत्वपूर्ण घटना थी, क्योंकि मेवाड़ जो एक विरोधी राजपुताना रहा था, राजपुताना राजवंश, जिन लोगों ने अकबर के समय विद्रोह किया था महाराणा प्रताप के नेतृत्व में, महाराणा प्रताप के पुत्र अमर सिंह ने संधि कर ली थी जहांगीर के साथ। 1611 में जहांगीर ने ओडिशा के खरदा पर विजय प्राप्त की थी। 1613 में कूच बिहार और कामरूप पर विजय प्राप्त की थी। 1615 में जहांगीर ने बिहार में खोखर प्रदेश पर विजय प्राप्त की। 1620 में किश्तवाड़ कश्मीर पर विजय प्राप्त की। तो ये विजयी अभियान जो कश्मीर के हैं, क्रोनोलॉजी में ध्यान रख सकते हैं। बिहार में कब था, कूच बिहार और कामरूप में कब था, ओडिशा में कब था और किश्तवाड़ में कब था। अन्य महत्वपूर्ण तथ्य जैसे मुगल सम्राट जहांगीर का नाम जोड़ा जाता है जंजीर अदल के नाम से। जंजीर अदली नामक न्याय की घंटी लगवाई थी इसने, उस घंटी को बजा करके भी कोई भी न्याय मांग सकता था जहांगीर के समय में। जहांगीर के सिंहासन रोहण के समय कोई अभिषेक नहीं हुआ था, ना ही कोई शपथ हुई थी, ना ही कोई उलेमाओं ने धर्मो धर्मोपदेश दिया था। उसने स्वयं अपने हाथों से सिर पर ताज रखा था जहांगीर ने। जहांगीर ने कुछ समय बाद अपने नाम से मोहम्मद शब्द हटा दिया था और सिर्फ नूरुद्दीन रखा था। नूरुद्दीन जहांगीर खुद को ये कहता था। आ, उस मतलब भारतीय ऋषियों से वो प्रभावित था और उसने नूरुद्दीन यानी नूर प्रकाश से प्रेरित होकर के अपना नाम के आगे मोहम्मद हटा करके नूरुद्दीन रख लिया था। सलीम यानी जहांगीर का लालन पालन यानी कि जो उसका बड़ा होना और अध्ययन कहाँ पे हुआ था, फतेहपुर सीकरी में। शिक्षा हेतु उसे सर्वप्रथम अब्दुल रहीम का खान खाना के नेतृत्व में रखा गया था। तो ये अतलीक यानी संरक्षक थे अब्दुल रहीम खान खाना जहांगीर के, जिसने सलीम से तुर्की भाषा मतलब सलीम ने जिससे तुर्की भाषा सीखी थी, उसने प्रमुख धर्मशास्त्री शेख अब्दुल नबी से शिक्षा प्राप्त की थी। तो शेख अब्दुल नबी और अब्दुल रहीम खान खाना ये जहांगीर के टीचर्स थे। सलीम को फारसी का भी अध्ययन कराया गया था। अपनी आत्मकथा तुजुक जहांगीरी उसने फारसी भाषा में लिखी, तुर्की में नहीं लिखी है। ठीक है, तो तुजुक जहांगीरी जहांगीर ने ये फारसी में लिखी है। जहांगीर एक लक्ष्य भेदी और शक्तिशाली शिकारी था। पंद्रह सौ इक्यासी में काबुल आक्रमण उसका सर्वप्रथम सैनिक अभियान था। सलीम अकबर की मृत्यु के समय एकमात्र जीवित संतान था। बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह और तथा शेख सलीम चिश्ती के पौत्र इस्लाम खान को जहांगीर पुत्र की उपाधि देता था, यानी पुत्र के समान मानता था, फरजंद कहता था। फरजंद यानी कि पुत्र। शेख सलीम चिश्ती के पौत्र इस्लाम खान को और बीजापुर के सुल्तान आदिल शाह को इसने पुत्र के समान माना था जहांगीर ने। सर्वप्रथम जहांगीर ने मराठों को मनसबदारी वर्ग में शामिल किया था, उमरा वर्ग में। इसके अनुसार मराठे करो कठोर परिश्रमी और दिलेर लोग हैं और देश के प्रतिरोध के आधार हैं। जहांगीर ने अर्जुन देव के मित्र लाहौर के निवासी मियां मीर से सानिध्य प्राप्त किया था। एक बार किसी असाध्य बीमारी से ठीक होने के कारण जहांगीर ने अपना कान छेदवा लिया था। इसकी, इसका देखी देखी पुरुषों में भी कान छेदवाने की प्रथा शुरू हो गई थी। तो कान छेदवाने की प्रथा ये जहांगीर ने शुरू की थी मेडिवल हिस्ट्री में।
उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक, अकबर जहांगीर शाहजहां गंगा जल पीते थे, लेकिन किसी भी स्रोत में औरंगज़ेब के गंगा जल गंगा जल पीने के प्रमाण नहीं मिलते हैं। भिरावल का युद्ध। जहांगीर के गद्दी पर बैठते ही जहांगीर के पुत्र खुसरो ने विद्रोह कर दिया था। जहांगीर ने खुसरो को भिरावल जालंधर के निकट पराजित किया था और उसको अंधा करवा दिया था। तो भिरावल का युद्ध कब हुआ था? 1606 में हुआ था। खुसरो की सहायता करने के जितने भी आ, मतलब कह सकते हैं कोलैबोरेटर्स थे खुसरो के, उन सभी की हत्या करवाई गई थी, उन सभी को दंड दिया गया था। जैसे पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दी गई थी। खुसरो की सहायता में शामिल अन्य व्यक्तियों को सजा दी गई, जिसमें अब्दुल रहीम खान खाना को कठोर यातनाएँ, नूरजहां के पिता इतमादुद्दौला को कैद, इतमादुद्दौला के बेटे मोहम्मद शरीफ को मृत्युदंड दिया गया, थानेश्वर के शेख निज़ाम को निर्वासित कर मक्का भेजा गया और शेख अर्जुन देव को भी फांस मतलब ये फांसी दी गई। जहांगीर जब भी हम पढ़ेंगे तो मेहरून निसा के बारे में पढ़ना जरूरी है। मेहरून निसा न सिर्फ मतलब पत्नी के तौर पर बल्कि इन, इन्होंने एक जुंटा क्रिएट किया था, एक प्राइवेट ग्रुप क्रिएट किया था, जिन लोगों ने जहांगीर के शासन को प्रभावित करना शुरू किया था या फिर उसको साइडलाइन करना शुरू किया था। तो रियल अथॉरिटी जो है छीनने की कोशिश की थी मेहरुन्निसा और उसके जुंटा ने। मेहरुन्निसा का जन्म कंधार में हुआ था। इन मेहरू के पिता का नाम गियास बेग इतमादुद्दौला था। मेहरू का विवाह अली कुली इस्तलजुलू से हुआ था। शेर अफगान ये जहांगीर का नौकर था। कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन खान और शेर अफगान की लड़ाई में दोनों मारे गए थे। मेहरू विधवा हो गई थी। सोलह सौ ग्यारह में मीना बाजार में जहांगीर की नज़र पड़ती मेहरू पर और प्रेम में पड़ जाता है, शादी करता है। जहांगीर ने मेहरू को नूर महल, नूर जहां या एवं बादशाह बेगम नाम दिए थे। नूर जहां चौकड़ी, इसमें नूर जहां इतमादुद्दौला यानी उसके पिता आसफ खान यानी नूर जहां के भाई और खुर्रम ये शामिल था। खुर्रम ही आगे चल करके अगला मेन शासक बनता है शाहजहां, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। खुर्रम शाहजहां है। शुरू में नूरजहां जुंटा से जुड़ा था, लेकिन बाद में खुद को अलग कर लेता है। जहांगीर ने राज्य की जनता को न्याय दिलाने के लिए न्याय के प्रतीक के रूप में सोने की जंजीर को महल के बाहर लटकाया था। जहांगीर ने वीर सिंह बुंदेला द्वारा अबुल फजल की हत्या एक बार करवा दी थी। जहांगीर मान सिंह को बूढ़ा भेड़िया कहता था। दो अस्पा और सिंहस्पा प्रथा प्रशासन में चलाई थी जो है जहांगीर ने। इसके इसमें क्या होता था, जात पद बढ़ा, बिना जात पद बढ़ाए मनसबदारों को अधिक सेना रखने के लिए जो है कॉन्ट्रैक्ट दिया जा सकता था। दो अस्पा यानी इसमें मनसबदारों को अपने सवार पद से दो गुना घोड़े रखने पड़ते थे और सिंहस्पा में अपने सवार पद से तीन गुना। मनसबदारी सिस्टम जब हम लोग पढ़ेंगे मुगल प्रशासन में तो आपको ये सवार, जात और मनसबदारी सब समझ में आएगा। अभी थोड़ा सा पेशेंस के साथ सुनते रहिए। हर जगह हर चीज़ को एक्सप्लेन करने लगेंगे तो टॉपिक जो है कई बार मिसगाइड हो जाता है, ठीक है। अपने फ्लो के हिसाब से चलने दीजिए। अभी जितना बताया गया दो अस्पा सिंहस्पा किसके समय में, जहांगीर के समय में, ये ध्यान रखिएगा ये कैसे काम करता है, इसको हम एक्सप्लेन करेंगे जब मुगल प्रशासन पढ़ रहे होंगे। जहांगीर के दरबार में मुख्य चित्रकार कौन थे? अब्दुल हसन, उस्ताद मंसूर, फारूक बेग, बिशन दास, अकारिजा, मनोहर, मोहम्मद मुराद, मोहम्मद नासिर, दौलत गोवर्धन।
अब देखिए इससे क्या क्वेश्चन बन सकता है। इससे एक तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि कौन कौन चित्रकार थे, वन टू थ्री ऑप्शन में करके लगाइए। दूसरा ये हो सकता है कि निम्नलिखित में से कौन चित्रकार नहीं था, तो ऐसा हो सकता है कि चार तीन चित्रकार और एक संगीतकार का नाम दे सकते हैं। चित्रकार के अलावा कोई जो है किसी महत्वपूर्ण लेखक का नाम दे सकते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं। 1615 में राणा अमर सिंह और मुगल बादशाह जहांगीर के मध्य चित्तौड़गढ़ की संधि हुई थी। इसमें राणा ने मुगल बादशाह की अधीनता स्वीकार कर ली थी, जो उसके पिता महाराणा प्रताप ने नहीं स्वीकार करी थी। और बादशाह जहांगीर ने राणा को चित्तौड़ दुर्ग की किलाबंदी न करने की शर्त के साथ समस्त भूभाग वापस कर दिया था मेवाड़ का। जहांगीर ने विवाह के बाद नूरजहां मतलब जहांगीर से विवाह के बाद नूरजहां ने नूरजहां गुट बनाया था। इसमें सदस्य ये बनाए थे असमत बेग, नूरजहां की माँ, अपने पिता, अपने भाई और शहजादा खुर्रम को शामिल किया था, बाद में शाहजहां कहलाता है। इस गुट का प्रभाव सोलह सौ सत्ताईस तक रहा था और नूरजहां से प्रभावित जहांगीर के शासनकाल को दो भागों में बांट सकते हैं, सोलह सौ ग्यारह, सोलह सौ बाईस और सोलह सौ बाईस से सोलह सौ सत्ताईस। प्रथम काल में खुर्रम जो है नूरजहां गुंटा का नूरजहां जुंटा का सदस्य था, लेकिन बाद में सोलह सौ बाईस से सोलह सौ सत्ताईस तक इससे अलग हो गया था। विलियम हॉकिंस जहांगीर के दरबार में भेजा गया ब्रिटिश राजा जेम्स प्रथम का अंग्रेज राजदूत था और मुगल दरबार में उपस्थित होने वाला पहला अंग्रेज था विलियम हॉकिंस 1608 से 1611 में। जहांगीर ने हॉकिंस को इंग्लिश खान की उपाधि देकर अर्मीनिया के एक स्त्री से उसका विवाह कर दिया था, उसको मनसब पद भी दिया था, ठीक है। और दूसरे नेतृत्वकर्ता जो आए थे, दूसरा डेलीगेशन आया था थॉमस रो के नेतृत्व में। थॉमस रो 1615 1619 तक आया था जेम्स प्रथम के दूत के रूप में सूरत ये पहुंचता है 1615 में। जनवरी सोलह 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 सौ सोलह में जहांगीर के दरबार में उपस्थित होता है। अपनी पुस्तक रिमोन रिमोन स्ट्रैंटी में जहांगीर के समय का अद्भुत विवरण लिखा है। किसने? फ्रांसिस्को पेलसार्ट ने। फ्रांसिस्को पेलसार्ट ये डच पर्यटक था जो जहांगीर के समय में आया था, क्योंकि यूरोपीय कंपनियों का आगमन शुरू हो गया था वास्को डी गामा के आगमन के साथ, ठीक है, चौदह सौ अट्ठानवे से। तो जब ये कह सकते हैं मुगल शासन चल रहा था तब भी कई सारे यूरोपियन व्यापारी और उनके राजदूत आए थे। मुगल चित्रकला जहांगीर के काल में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंच गई थी, जिसकी नींव हुमायूं के समय रखी गई थी, ध्यान रखिएगा। चित्रकारी हस्तलिखित ग्रंथ की विषय वस्तु होती थी, यानी कि कोई रिटर्न टेक्स्ट है, कोई किताब लिखी है, कोई नॉवल लिखी गई है, उसमें कुछ चित्र बनाए जाते थे, लेकिन अलग से चित्रकारी व्यवस्था, मतलब अलग से चित्र बनाने की जो प्रथा शुरू की गई थी वो जहांगीर के समय में। जहांगीर के समय के सर्व, सर्वोत्कृष्ट चित्रकार उस्ताद मंसूर और अबुल हसन थे। सम्राट जहांगीर ने उन दोनों को क्रमशः नादिर उल अस्त्र की उपाधि दी थी और नाजिर नादिर उस जमा की। तो नादिर नादिर उस जमा की उपाधि अबुल हसन को मिली, नादिर उल अस्त्र की उपाधि मिली उस्ताद मंसूर को। जहांगीर खुद एक उच्च कोटि का लेखक और क्रिटिक था। उसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखी है तुजुक जहांगीरी के नाम से। इतमादुद्दौला का मकबरा 1622 से 1628 के बीच अपने पिता की मृत्यु पर नूरजहां ने बनवाया था। गोविंद महल मध्य प्रदेश के दतिया में स्थित है। इसका निर्माण राजा बीर सिंह देव द्वारा पत्थरों से करवाया गया था।
मुगल शासक बाबर और जहांगीर के मकबरे काबुल और शाहदरा लाहौर में स्थित हैं। ये अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में स्थित हैं। तो ऐसे पूछ लेते हैं कई बार किस शासक का मकबरा भारत से बाहर है तो ध्यान रख सकते हैं। जहांगीर ने मेवाड़ राज के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। जहांगीर चूँकि अकबर का पुत्र था तो अकबर धर्म सहिष्णु शासक कहा गया है इतिहासकारों के द्वारा तो ये भी जो है धर्म सहिष्णु शासक था कुछ हद तक, लेकिन कई बार इसने उलेमाओं को खुश करने के लिए या फिर अपने दरबारियों को खुश करने के लिए धर्मांध नीति भी अपनाई थी। सुलह एक कुल की नीति का अनुसरण किया था जो उसके पिता ने चलाई थी। जहांगीर जबरन धर्मांतरण का विरोधी था, ये आईन जहांगीरी में लिखा गया है। जहांगीर ने अपने दरबार में होली, दिवाली, दशहरा, शिवरात्रि ये सब हिंदू त्यौहार मनाया जाना जारी रखा था। जहांगीर के दरबार में नवरोज़ जो कि एक पर्शियन फेस्टिवल था, ईरानी त्यौहार था, ये भी मनाया जाता था। मंदिरों, ब्राह्मणों को दान देना, उपहार देना अकबर का रिवाज भी जारी रखा था। लेकिन एक बार सांड की बलि दी थी और कांगड़ा अभियान को जिहाद की संज्ञा दी थी, कई बार अपने कोर्टियर्स को खुश करने के लिए। और गुजरात के जैन मंदिरों को बंद करने का आदेश दिया था। धार्मिक रुचि का मुख्य विषय एकेश्वरवाद यानी मोनोथीज्म, मूर्ति पूजा खंडन और अवतारवाद को अस्वीकार करना, ये जहांगीर की रिलीजियस पॉलिसी में शामिल था। जहांगीर का शेख अहमद सरहिंदी से विरोध था, ये ध्यान रखिएगा, शेख अहमद सरहिंदी से विरोध था जहांगीर का। जहांगीर ने श्रीकांत नामक एक हिंदू को हिंदुओं का न्यायाधीश एक बार नियुक्त किया था और प्रसिद्ध कवि जगन्नाथ पंडित को पंडित राज की उपाधि दी थी। जहांगीर के काल में जो विद्रोह हुए थे इसको देख लेते हैं। जैसे प्रथम विद्रोह खुसरो ने किया था, इसके पुत्र खुसरो ने, खुसरो को हुतात्मा संत कहा गया है। इसी विद्रोह के दौरान जहांगीर ने कहा था, राजा तो पुत्र तथा जमाता किसी पर विचार नहीं करता, राजा कोई सभी सगा संबंधी नहीं होता है। तो बहुत हार्श पॉलिसी अपने पुत्र के प्रति अपनाई थी जहांगीर ने। मार्च सोलह सौ बाईस में बुरहानपुर में खुसरो की हत्या करवा दी गई थी। बंगाल विद्रोह जहांगीर के समय अफगानों ने बंगाल में दो बार विद्रोह किया था और पंद्रह सौ निन्यानवे में अफगान उस्मान खान ने विद्रोह किया था, जिसे मानसिंह ने दबाया था। सोलह सौ बारह में पुनः विद्रोह किया गया था इसके द्वारा। इसको अंतिम अफगान कहा है उस्मान खान को, क्योंकि उस्मान खान के बाद कोई भी अफगान डायनेस्टी या फिर अफगान ओरिजिन का कोई भी शासक या फिर कोई भी कोर्टियर नहीं रहा। शाहजहां का विद्रोह इस विद्रोह का तात्कालिक कारण कांधार का 1622 ईस्वी में मतलब ये निकल जाना था। शाहजहां कांधार पुनः जीतने नहीं जाना चाहता था, लेकिन नूरजहां ने शहरियार के मनसब में वृद्धि कर उसे कांधार जाने के लिए सेना का नेतृत्व दे दिया था, तो इससे चिढ़ करके शाहजहां ने अब्दुल रहीम खान खाना के सहयोग से विद्रोह किया था। शाहजहां का मुख्य सहायक अब्दुल्ला खान था, लेकिन बाद में उसे छोड़ करके संन्यासी बन गया था। 1623 में आगरा के बिलोचपुर का युद्ध हुआ था। महाबत खान ने शाहजहां को हरा दिया था। महाबत खान मुगल सेना का नेतृत्व कर रहा था और शाहजहां एक विद्रोही शासक के रूप में भिड़ गया था अपनी ही मतलब सेना से। शाहजहां दक्षिण में मुगल साम्राज्य की राजधानी बुरहानपुर भाग गया था। इसी समय उसने पुर्तगालियों गोलकुंडा के सुल्तान से मदद मांगी थी, जो कि मिली नहीं थी। अहमदनगर के मलिक अंबेर शाहजहां की मदद के लिए तैयार हो गया था, लेकिन महाबत खान जो मुगल सेनापति था, उसने एक बार फिर से शाहजहां और ये मलिक अंबेर की सेना को हरा दिया था। तो शाहजहां के विद्रोह का भी सामना करना पड़ा था जहांगीर को। अब हम आ जाते हैं इंट्रूसिव लैंडफॉर्म पर। इंट्रूसिव वोल्केनिज्म हम देखेंगे। एक्सट्रूसिव वोल्केनो लास्ट लेक्चर में हमने देखा था किस तरीके से लावा बाहर आता है, लेकिन ये intrusive landform, intrusive volcanic landform तब बनते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं जिससे कंफ्यूजन ना रहे। इंट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स तब बनते हैं जब लावा अंदर ही अंदर रह जाता है, ज़्यादा बाहर नहीं आता है, आता भी तो बहुत थोड़ी मात्रा में। ये जो हमने ब्लू से सर्किल किए ये सारे एक्सट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म्स हैं, बाकी जो बच रहे हैं वो आपके इंट्रूसिव वोल्केनिक लैंडफॉर्म में। कौन कौन से बच रहे हैं? जैसे डाइक बच रहा है, बैथोलिथ बच, बच रहा है, लैकोलिथ बच रहा है, ठीक है, और जो है डाइक, सिल, ये सब जो बच रहे हैं ये सारे इंट्रूसिव लैंडफॉर्म है। इनके बारे में हमको स्टडी करना है। हम तो एक एक करके बात कर लेते हैं। सबसे पहले बैथोलिथ के बारे में। तो बैथोलिथ ये लार्ज ग्रेनाइटिक रॉक बॉडीज होते हैं जो कि सॉलिडिफाई हो जाते हैं, मतलब जो मैग्मा है ये बाहर नहीं निकल पाता, तो अंदर ही रखे रखे जब सॉलिड हो जाता है, ठंडा हो जाता है, तो ये बैथोलिथ बनते हैं। They appear on the surface only when the denudation process remove the overlying material, यानी कि जब वोल्केनो का जो ऊपरी स्ट्रक्चर होता है या फिर जो ऊपरी भाग होता है उसको जब हटाया जाता है वेदरिंग इरोजन के माध्यम से, तभी आपको बैथोलिथ दिखता है, नहीं तो ये नीचे ही रहता है ज़मीन के। ये आप बैथोलिथ यहाँ पर स्पॉट कर सकते हैं, ये बैथोलिथ है। ये जो स्ट्रक्चर है ये तभी दिखेगा जब ये ऊपर की सारी संरचनाएं ये सब इरोड हो जाएगी, बाहरी प्रोसेस के थ्रू, चाहे पानी से, चाहे हवा से, चाहे जो दूसरी गतिविधियों से जब ये इरोड हो जाएगी, हट जाएगी ऊपर की परतें, तब बैथोलिथ दिखता है। तो बैथोलिथ थोड़ा सा नीचे रहता है। तो बैथोलिथ कैसे बनता है? बैथोलिथ जब मैग्मा ठंडा आ जाता है, मैग्मा के ठंडे होने से, मैग्मा के ठंडे होने से ये बैथोलिथ बनते हैं। तो बैथोलिथ सबसे नीचे होता है। फिर उसके बाद ऊपर थोड़ा सा लैकोलिथ देखने को मिलते हैं। They are dome shaped intrusive bodies connected with a pipe like conduit from below. तो मतलब नीचे बैथोलिथ होता है, उसके ऊपर थोड़ा सा होता है लैकोलिथ, ऐसा लगता है कि ऊपर आ जाएगा लेकिन ऊपर आ नहीं पाता है, ठीक है। These are intrusive counterparts of an exposed dome like batholith. The Karnataka plateau is top, uh, spotted with dome hills of granite rocks. Most of these now exfoliated are examples of laccolith और बैथोलिथ। तो लैकोलिथ और बैथोलिथ आपको एग्जाम्पल ग्रुप में कहाँ पर देखने को मिलते हैं? कर्नाटक के पठार में। और कर्नाटक पठार ये किसका भाग है, ये आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। अगर आपने क्लास नंबर थ्री देखी होती तो आप इसको कर सकते थे। आ, किसका पार्ट है? अरावली का है, विंध्या का है, डेक्कन प्लेट्यू का है, कि सतपुड़ा का है, किसका पार्ट है? कर्नाटक पठार किसका पार्ट है, आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बताएंगे। तो लैकोलिथ ये आपको कहाँ पर देखने को मिलते हैं? कर्नाटका प्लेट्यू में। कर्नाटका प्लेट्यू में आपको ये देखने को मिलते हैं लेकोलिथ। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आ, फिर आपको मिलते हैं lopolith. As and when the lava moves upwards, uh, a portion of the same may uh, tend to move in horizontal direction. Uh, whenever it finds a weak plane, it may uh, get rested in different forms. In, uh, in case it develops a saucer shape concave uh, to the sky body is called lopolith.
ये आप लैपोलिथ देख सकते हैं। लैपोलिथ और लैकोलिथ में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है, सिर्फ शेप का अंतर है। लैपोलिथ में क्या होता है, इस तरीके की गहरान बन जाती है, ये मतलब ये एक तरीके से हॉरिजॉन्टल, ये इस तरीके का स्ट्रक्चर बन जाता है सॉसर जैसा, ठीक है। तो ये होता है आपका लैपोलिथ। फिर बचता है फैकोलिथ, ये वेवी मास है, at times is found at the base of synclines और on the top of anticlines in folded igneous strata. Uh, such a way uh, materials uh, may have a definite conduit to uh, source beneath in the form of magma chambers. तो ये है आपका फैकोलिथ। फैकोलिथ है मतलब यहाँ पे देखने को मिल सकता है uh, कुछ इस तरीके से, जैसे इस तरीके से आपको जो स्ट्रक्चर देखने को मिलता है बीच में, मतलब जहाँ जहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि छोटी छोटी नलियों से मैग्मा बहा होगा और ये बीच में इस तरीके से जम गया होगा लेयर बाय लेयर, इसको फैकोलिथ बोलते हैं। इसमें ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि फैकोलिथ, लैथोलिथ, ये बैथोलिथ में अंतर कैसे करेंगे, अंतर वगैरह नहीं पूछा जाता है। बेसिक आप ध्यान रखिएगा, अभी तक सिर्फ बैथोलिथ से क्वेश्चन आया है प्रीवियस ईयर में, किसी भी एग्जाम से लैपोलिथ फैकोलिथ में नहीं पूछा गया लैकोलिथ में, तो बस आप लेयरिंग ध्यान रख सकते हैं, नीचे कौन होते हैं ऊपर कौन होते हैं, इतना काफ़ी होगा। जैसे horizontal bodies of intrusive igneous rocks are called sill, the thinner ones are called sheets. तो छोटी छोटी नलियों के फॉर्म में जो लावा बह जाता है, और अगर ये हॉरिजॉन्टल फैल जाता है तो इसको शीट बोल देते हैं, और वर्टिकल इस तरीके से फैला रहता है तो इसको सिल बोल देते हैं। सिंपल ये है। बेसिक बेसिक जो महीन अंतर है, जैसे ग्रेनाइट रॉक जो मैग्मा के सॉलिडिफाई होने से बनते हैं बैथोलिथ हो गए। Large dome shaped intrusive bodies connected with a pipe like conduit, pipe like connected conduit से जो ये इंट्रूसिव लैंडफॉर्म यानी मैग्मा ठंडाने से भी बनता है, लेकिन किसी पाइप जैसे कंड्यूट से जुड़ा होता है तो इसको हम लोग बोलते हैं लैकोलिथ। और जब लावा ऊपर जाता है, इसका एक पोर्शन जो है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी कई बार मूव कर जाता है तो इसको लैपोलिथ बोलते हैं। फैकोलिथ ये होता है बैथोलिथ बनने से पहले की स्टेज को फैकोलिथ बोलते हैं। सिंपली ध्यान रखिएगा, मतलब ये बैथोलिथ का ही प्रिकर्सर होता है ये लैकोलिथ, फैकोलिथ। सिल्स जो है ये horizontal bodies of intrusive igneous rocks horizontal होते हैं इस तरीके से, जहाँ जहाँ पर ये मैग्मा छेद कर देता है ऊपर। फिर डाइक्स होते हैं, when lava makes it way through cracks and fissures developed in the land, it solidifies almost perpendicular to the ground and it cools in the same position to develop the wall like structure. इसको डाइक्स बोलते हैं। ये कई बार वॉल लाइक स्ट्रक्चर बना देते हैं, इसको डाइक्स बोला जाता है। ऐसे दीवारें बना देते हैं छोटी छोटी, इसको डाइक्स बोला जाता है। आपको डाइक्स जो है कहाँ पर देखने को मिल सकते हैं? वेस्टर्न महाराष्ट्रन रीजन में देखने को मिल सकते हैं डाइक्स। बजट पारित होने के जो स्टेजेस होते हैं उन स्टेजेस के नाम आपको पता है, अब उनको डिटेल में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं।
सबसे पहले बजट को पेश किया जाता है, यानी presentation of budget presented to the Lok Sabha by prepared by department of economic affairs on first February. First February को प्रेजेंट किया जाता है। बजट को प्रिपेयर कौन करता है? Department of economic affairs. Budget अगर बड़ा है तो इसको दो पार्ट में भी जो है पेश किया जा सकता है। No discussion of the budget on the day on which it is presented to the house. जब लोकसभा में बजट प्रेजेंट किया जाता है, पेश किया जाता है, तो कोई चर्चा उस दिन नहीं होती। उस दिन सिर्फ और सिर्फ वित्त मंत्री सदन में खड़े होकर के स्पीच देते हैं और बजट स्पीच से ही बजट पेशगी की शुरुआत होती है। आपको पता होना चाहिए बजट स्पीच में कोई भी चर्चा वगैरह अलाउ नहीं होती है, अदरवाइज बजट पेश ही नहीं हो पाएगा। लोकसभा में बजट स्पीच के बाद इसको राज्यसभा के पटल पर रखा जाता है और राज्यसभा के मेंबर्स सिर्फ इसको डिस्कस कर सकते हैं। उनके पास डिमांड ऑफ ग्रांट पर वोटिंग करने का कोई अधिकार नहीं, तो सिर्फ उसको डिस्कस कर सकते हैं, डिस्कस करने का मौका दिया जाता है। बजट पेश होने के एक दिन पहले जनरली इकोनॉमिक सर्वे को निकाला जाता है सरकार के द्वारा, ये आपको पता होना चाहिए। General discussion begins a few day before after its presentation. Budget प्रस्तुत किए जाने के कुछ दिवस बाद जनरल डिस्कशन यहाँ पर शुरू होता है और ये तीन चार दिवस तक किया जा सकता है। आ, कोई भी कट मोशन यानी कटौती प्रस्ताव मूव नहीं किया जा सकता है जनरल डिस्कशन वाले स्टेज पर। जितने भी सदस्य खड़े होकर के डिस्कस कर सक, करते हैं इसको, उनको रिप्लाई देने का अधिकार फाइनेंस मिनिस्टर के पास होता है। फिर थर्ड स्टेज होती है scrutiny by departmental committees. Houses are adjourned for about three four weeks. Three four weeks के लिए हाउस को एडजर्न कर दिया जाता है। समितियां सदन में जांच नहीं करती हैं, अपना इंटरनली जांच करती रहती हैं। During this gap 24 departmental standing committees of parliament examine and discuss in detail the each demand for grant uh, of the concerned ministers and prepare reports on them. जो अनुदान मांग की जाती है उनको अच्छे से जांच करती हैं और एक पूरी डिटेल रिपोर्ट बनाती हैं। रिपोर्ट्स को सबमिट किया जाता है पार्लियामेंट में दोनों हाउसेस के समक्ष डिस्कशन के लिए। Committee makes parliamentary financial control over ministries much more detailed, close, in depth and comprehensive. कई बार आपको भी लगता होगा कि जो सदन की कार्रवाई इतनी संक्षिप्त, इतनी छोटी होती है और स्पीच वगैरह तक ही सीमित रहती है, तो इतनी सारी अनुदान की मांगों की जांच कौन करता होगा, उनकी रेलिवेंस और उनको कैसे जो है एडजस्ट किया जाना है, कितना जो है खर्चा बनाया जाना है, इसका एस्टिमेट कौन करता होगा? तो कौन करता है? डिपार्टमेंटल कमिटीज जो है बजट में तो छोटे छोटा क्लोज, इन डेप्थ और कॉम्प्रिहेंसिव जो आ, काम होता है बजट का, बजट बनाने से लेकर के उसका जो है टोटल एलोकेशन वगैरह अलॉट करने को लेकर के ये काम कौन करता है? कमिटीज़। डिपार्टमेंटल कमिटीज़ का काम ज़्यादा होता है बजट में। जो मिनिस्टर्स स्पीच वगैरह दे रहे होते हैं उनका नॉमिनल काम होता है पार्लियामेंट में, खाली वोटिंग कराना उस डिमांड ऑफ ग्रांट पर। डिमांड ऑफ ग्रांट पर मेजर जो सूक्ष्म वाला जो कार्य होता है कि स्कीम को कितना पैसा दिया जाना है, पुराना परफॉर्मेंस कैसा है, इन सब की जांच जो है डिपार्टमेंटल कमिटीज़ करती हैं। फोर्थ स्टेज होता है voting of demand of grant. जो भी अनुदान जो कमिटीज़ जो है जिनकी जांच कर लेती हैं, बाकायदा बना देती है पूरा एस्टिमेट कि इतना जो है डिमांड किया जाना है मिनिस्ट्री वाइज। अब उस पर वोटिंग होती है। वोटिंग सिर्फ लोकसभा में होती है, ध्यान रखिएगा। राज्यसभा को डिमांड ऑफ ग्रांट पर वोट करने का पावर नहीं होता है। सारी जो डिमांड होती है मिनिस्ट्री वाइज प्रेजेंट की जाती है, एक एक करके स्पीकर उसको पढ़ देते हैं और उस पर वोटिंग की जाती है। वोटिंग ज़्यादातर येस नो तक सीमित रखी जाती है।
ठीक है, उसमें मतलब ऐसा रिकॉर्डेड वोट नहीं होता है। माननीय सदस्य हाँ कहें ना कहें में करके ओम बिरला जी ये सब करा लेते हैं, मतलब बाकी स्पीकर भी करा लेते हैं कि ये इतना डिमांड आया मिनिस्ट्री वाइज, इसको इसके लिए माननीय सदस्य हाँ कहें तो हाँ चिल्ला कर कह देते हैं, वॉइस वोट से उसको काउंट कर लिया जाता है। तो ये voting of demand of grant ये चलती है। Voting of demand of grant stage पे जो होता है, ये कट मोशन पारित करने का भी अधिकार होता है मेंबर्स को। लोकसभा के सदस्यों को स्पेशल पावर्स मिली है बजट पर डिस्कशन करने के लिए, इसको कटौती प्रस्ताव बोलते हैं। कटौती प्रस्ताव सिर्फ नाम की कटौती है कि इसमें एक रुपये सौ रुपये तक की कटौती के लिए प्रस्ताव पारित कर सकते हैं। एक्चुअली कोई इसमें फर्क नहीं डालता है। बेसिकली ये कटौती प्रस्ताव को जो प्रिंसिपल दिया गया है डिस्कशन के लिए कि बजट पर अपोजिशन भी डिस्कस कर सके, अपोजिशन की वॉइस भी पता चल पाए। पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स ऐसे बनाए गए हैं कि चाहे जो भी निर्णय सरकार ले, भले ही उस निर्णय को पूरी तरीके से जो है रोक ना सके अपोजिशन, लेकिन उस पर डिस्कशन कर सकता है जिसको आम जनता सुनती है। तो कट मोशन या कटौती प्रस्ताव जनरली मतलब कह सकते हैं अपोजिशन के मेंबर्स जो है पारित करते हैं और तीन प्रकार के बताए गए हैं। एक पॉलिसी कट, पॉलिसी कट और दूसरा है इकोनॉमी कट, इकोनॉमी कट और चौथा मतलब ये तीसरे तरीके का है टोकन कट। तीन तरीके के कटौती प्रस्ताव जो है पारित किए जा सकते हैं और पॉलिसी कट में आप एक रुपये कम करने की बात कह सकते हैं, अनुदानों की मांग में एक रुपये कम करने की बात कह सकते हैं। इकोनॉमिक कट में कोई स्पेसिफिक डिमांड ऑफ ग्रांट है, उसके किसी पर्टिकुलर जो मद है जिस पर पैसा खर्च किया जाना है उसको कम करने के लिए प्रस्ताव रख सकते हैं सदन के समक्ष। और टोकन कट में सौ रुपये तक की कटौती का प्रस्ताव रखा जा सकता है। तो इसमें कुल मिलाकर अपोजिशन के लीडर्स या फिर अपोजिशन के जो वरिष्ठ सदस्य ये हैं बजट को डिस्कस कर सकते हैं, करते हैं और एक तरीके से आम जनता की ये मैसेज पहुंचाते हैं कि अगर हम सरकार में होते, अगर अपोजिशन सरकार में होती तो क्या-क्या काम करती या फिर सरकार के बजट में क्या-क्या खामियां हैं, ये सब गिनाते हैं। तो कटौती प्रस्ताव में जो कंसंट्रेटेड डिस्कशन हो सकता है स्पेसिफिक डिमांड ऑफ ग्रांट पर कि इतना पैसा क्यों चाहिए किसी मिनिस्ट्री को, क्या वाकई में सरकार उस पैसे का यूज करती है, पास्ट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है, ये सब डिस्कस करने का मौका अपोजिशन के मेंबर्स को मिल जाता है। Their passage in Lok Sabha amounts to the expression of want of parliamentary confidence. अगर कटौती प्रस्ताव पारित कर दिया जाता है, सफलतापूर्वक पारित हो जाता है, तो सरकार को रेजिग्नेशन भी कई बार देना पड़ सकता है अगर सरकार अल्पमत में होती है तो। लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं है, ना कभी होगा, क्योंकि बजट जो सरकार पारित कर रही है जाहिर सी बात है वो बहुमत में होती है, तो ये पारित नहीं होता है, सिर्फ डिस्कशन का मौका अपोजिशन के मेंबर्स को मिल जाता है। अब ये कट मोशन जो है एडमिसिबल है कि नहीं, ये कौन देखता है? लोकसभा स्पीकर का निर्णय होता है कि ये कट मोशन किसी सदस्य द्वारा एक्सेप्ट करेंगे वो कि नहीं करेंगे। लोकसभा स्पीकर को अगर लगता है कि फर्जीफिकेशन किया जा रहा है, सिर्फ सिर्फ टाइम वेस्ट किया जा रहा है सदन का, सदन की कार्रवाई को डिले करने का प्रयास किया जा रहा है, तो वो कटौती प्रस्ताव को पेश करने से रोक भी सकते हैं किसी सदस्य को।
जब डिमांड ऑफ ग्रांट पर वोटिंग का जो आखिरी दिवस होता है उसमें स्पीकर कह सकते हैं कि सारी डिमांड को वोट के लिए रखें एक साथ, अलग अलग डिमांड को वोटिंग के लिए ना रखा जाए समय बचाने के लिए और डिस्कशन को शॉर्ट करने के लिए, इसको गिलोटिन भी कहा जाता है। ठीक, पांचवा जो आ, मतलब कह सकते हैं सोपान होता है बजट पारित करने को, पासिंग ऑफ अप्रोप्रिएशन बिल। जैसे कि हमारा संविधान कहता है कि भारत के कंसोलिडेटेड फंड से एक भी पैसा निकाला नहीं जा सकता बिना अप्रोप्रिएशन मेड बाय लॉ, तो इसी अप्रोप्रिएशन को पूरा करने के लिए अप्रोप्रिएशन बिल या विनियोग विधेयक जो है पारित किया जाता है। जो ग्रांट पर जो है चर्चा हुई है, जिस पर वोटिंग हुई है, उस ग्रांट के लिए पैसा चाहिए, और पैसा कहाँ से आता है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आता है। ठीक है, तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से जो एक्सपेंडिचर मेड किया जाता है, यानी उसमें से पैसा जो निकाला जाता है, और जो भारित व्यय है जिस पर वोटिंग नहीं होती है, भारित व्यय में क्या क्या आता है हम लास्ट क्लास में बता चुके हैं। तो भारित व्यय यानी कि सैलरी वगैरह देने के लिए और अन्य खर्चों के लिए जो एक्सपेंडिचर चार्ज है और एक्सपेंडिचर मेड दोनों के लिए जो है अप्रोप्रिएशन बिल पारित करना होता है। प्रेसिडेंट इसको असेंट दे देते हैं, स्वीकृति दे देते हैं और ये अप्रोप्रिएशन एक्ट बन जाता है, विनियोग अधिनियम बन जाता है। This takes time and usually goes on till the end of April. तो विनियोग अधिनियम बनते बनते अप्रैल का मंथ आ जाता है। तो जाहिर सी बात है फरवरी से मार्च से अप्रैल के बीच खर्चा कैसे चलाएगी सरकार, क्योंकि एक भी पैसा बिना जो है अप्रोप्रिएशन बिल के नहीं निकाला जा सकता। तो उसके लिए बीच का रास्ता निकाला गया है, vote on account. Special provisions by which government obtains parliament's nod for fund sufficient to incur expenditure for the part of the year, यानी फरवरी से अप्रैल तक खर्चा चलाने के लिए जो पैसा चाहिए होता है तो उसमें पास किए बजट का लगभग वन सिक्स यानी एक बटा छः हिस्सा जो निकाला जा सकता है वोट ऑन अकाउंट के माध्यम से, तो वोट ऑन अकाउंट के माध्यम से पैसा निकाला जाता है। आखिरी चरण होता है फाइनेंस बिल को पास करना। फाइनेंस बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है जिससे सारे financial proposals government of India के एक्सेप्ट किए जा सके। It is subjected to all conditions applicable to a money bill. Money bill के केस में जैसे जो जो प्रोसीजर फॉलो किया जाता है वही बजट से संबंधित फाइनेंस बिल पारित करने में फॉलो किया जाता है, यानी कि प्रायर रिकमेंडेशन प्रेसिडेंट की, और जो है कोई ज्वाइंट सिटिंग इसमें प्रावधान नहीं है। ज्वाइंट सिटिंग होगी तो जाहिर सी बात है बजट लटक जाएगा, ऐसा कुछ नहीं किया जाता। एक सेफ सिक्योर प्रोसीजर फॉलो किया जाता है मनी बिल का, जिसमें लोकसभा को ज़्यादा पावर्स होती हैं, और फाइनेंस बिल हर हाल में पारित होता ही होता है। ये एक महज एक कह सकते हैं टिक चेक मार्क है, टिक मार्क है जो लगाया जाता है। इतना सारा प्रोसेस होने के बाद लगभग सौ परसेंट ही तय हो जाता है कि फाइनेंस बिल पारित होगा और इसको कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा पार्लियामेंट में। ठीक है, तो unlike the appropriation bill, the amendments seeking to reject और reduce the tax can be moved in case of finance bill. Finance bill में किसी टैक्स को रिजेक्ट करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए भी जो है अमेंडमेंट किए जा सकते हैं। According to provisions of Collection of Taxes Act of 1931, the finance bill must be enacted and assented by the president within 75 days. President को 75 दिवस के भीतर इसमें असेंट देना होता है, लेकिन बहुत जल्दी प्रेसिडेंट इसमें कर लेते हैं। Finance Act legalizes the income side of the budget and completes the process of the enactment of budget. Budget पारित होने का आखिरी चरण और आखिरी सोपान माना जाता है फाइनेंस बिल।
अब ये फंड्स हमको डिस्कस करना है, जो मेजर फंड्स होते हैं भारत सरकार के consolidated fund of India, public accounts of India और कॉन्टीजेंसी फंड ऑफ इंडिया, इनके बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अब साइंस का सेक्शन हम लोग देख लेते हैं।
तो गाइस डे नंबर 35 में आ चुके हैं आपके बहुत प्रतीक्षित साइंस सेक्शन में, जिसमें आज के हमारे टॉपिक रहेंगे हीट ट्रांसफ़र के तरीके। आपको पिछले वाले में बता दिया था कि कोई भी नशेड़ी है वो अनकंफर्टेबल क्यों फील करता है गर्मी की वजह से। अब उसके शरीर में कितनी गर्मी गई ये मेज़र होता है टेम्परेचर से। अब आसपास की सराउंडिंग से उसके शरीर में गर्मी किन किन तरीकों से जा सकती है, तो यही तरीके हम आज कवर करने वाले हैं, जो कि होते हैं तीन। सबसे पहला कंडक्शन, फिर कन्वेक्शन, तीसरा रेडिएशन। और मेरे जैसे कुछ कम पढ़े लिखे लोग इसे चालन, संवहन या विकिरण कहते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो किसी को ऑफेंड होने की इसमें ज़रूरत कुछ है नहीं, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए बीच बीच में पंच लाइन मारनी पड़ती है बस। तो चलिए फिर समझना शुरू करते हैं कंडक्शन के बारे में। ये जैसा कि आप इधर देख सकते हो, एक लोहे की रॉड है और इस बर्नर के थ्रू इसको हम गर्म कर रहे हैं। तो जो भी हिस्सा आग से टच कर रहा है सबसे पहले गर्मी उसमें आएगी, फिर आसपास का पूरा हिस्सा गर्म होते जाएगा और एक टाइम के बाद अगर मान लो इस हिस्से को आपने पकड़ रखा है तो ये भी गर्म हो जाएगा और आपको भी ये गर्म लगेगा इसी वजह से, और हो सकता है आप जल भी जाएं अगर ये ज़्यादा गर्म हो गया तो। एक और एग्जाम्पल पे आ जाते हैं। अगर मान लो कोई आपने फ्राई पान हाफ फ्राई बनाने के लिए या फिर कोई सॉस पैन चाय बनाने के लिए, कॉफ़ी बनाने के लिए आपने चढ़ाया, तो होता क्या है कि अगर यहाँ पे कुछ पकड़ने के लिए प्लास्टिक वगैरह नहीं है या बेकलाइट, तब आप इसको छुओगे नहीं, इसको समसी से पकड़ोगे। क्यों? क्योंकि आपको भी पता है कि पूरे ये जो पैन है, हमारा कतई मकसद नहीं था इसको गर्म करने का, हमको बस अंदर का कंटेंट गर्म करना था। लेकिन इसके बावजूद हीट ट्रांसफ़र होते होते यहाँ तक पहुँच गई और अगर इसको हमने ऐसे ही छू लिया तो जाहिर सी बात है अपन जलेंगे ही जलेंगे। मतलब अपने हाथ को सेंसेशन फील होगी, हम सासपान से क्यों जलेंगे। खैर ये तो अलग की बात है। अगर आप इसको मॉलिक्यूलर लेवल पर देखो तो ये रॉड भी सॉलिड है और ये जो हमारा सॉस पैन है ये भी सॉलिड है। तो सॉलिड के केस में पार्टिकल कुछ इस प्रकार से पास पास अरेंज होते हैं। अगर इसको मॉलिक्यूलर लेवल पर रॉड को देखा जाए तो ये जो पूरा का पूरा रॉड है सॉलिड है, इसलिए इसके पार्टिकल पास पास अरेंज है। इतनी बात तो हमें समझ में आती है। तो इन सभी पार्टिकल जो कि मॉलिक्यूल हैं, इनमें से कोई ना कोई सबसे पहले हीट पकड़ेगा। अगर मान लो इस वाले पार्टिकल ने सबसे पहले हीट यहाँ से पकड़ी तो ये जो है ये वाइब्रेट करना चालू कर देगा, जिस वजह से इसके पास जो हीट एनर्जी है इसके पास जाएगी, फिर इसके पास ऐसे ऐसे ये यहाँ तक पहुँचेगी और उसके बाद ये हीट एनर्जी सारे के सारे मॉलिक्यूल में फैल जाएगी।
तो मॉलिक्यूलर के सॉरी मॉलिक्यूलर लेवल पर अगर देखा जाए तो मॉलिक्यूल्स के वाइब्रेशन की वजह से अगर हीट एनर्जी एक मॉलिक्यूल से दूसरे के बीच में ट्रांसफ़र होते होते पूरे मैटर में फैल जाती है तो इसी को कंडक्शन बोला जाता है। और ये हमेशा सॉलिड के केस में होगा, बाकी लिक्विड और गैस में कभी भी कंडक्शन के थ्रू हीट ट्रांसफ़र नहीं होगा। और इसकी वजह भाई साहब एकदम साफ है, अगर लिक्विड या गैस को लोगे तो उसके मॉलिक्यूल दूर दूर अरेंज होंगे, तो इसका वाइब्रेशन इतना सफिशिएंट नहीं होगा कि इतने दूर बैठे दूसरे मॉलिक्यूलर के पास मॉलिक्यूल के पास हीट एनर्जी पहुंचा पाए। तो मॉलिक्यूल्स का एकदम पास पास होना ज़रूरी है इस प्रकार के हीट ट्रांसफ़र मेथड के लिए, और सिर्फ सॉलिड ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि इतने पास पास अरेंज होते हैं मॉलिक्यूलर लेवल पर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जिस भी चीज़ को आप गर्म कर रहे हो उसका डायरेक्ट कांटेक्ट होना चाहिए उस सोर्स के ऊपर जहाँ से हीट उसको मिल रही है। अब ये देखिए आग इससे टच कर रही है तो कहीं ना कहीं तो टच कर रही है ना, टच होना ज़रूरी है कहीं पर भी, तब जाके हीट ट्रांसफ़र शुरू हो पाएगा। अगर मान लो टच भी ना हो रही होती या फिर हल्की सी दूर पे ये ना होती, अभी कुछ लोग सोचोगे कि जैसे आग ये है तो इसको थोड़ी हाइट पे रखो, फिर भी कभी ना कभी तो गर्म हो जाएगा। तो इस आग में इतनी इंटेंसिटी है कि इसको ये आसानी के साथ गर्म कर दे, वो अलग चीज़ है, लेकिन कांटेक्ट में होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक किलोमीटर दूर आग है और तब जाके वो आग इस पे एनर्जी ट्रांसफ़र कर देगी, वो चीज़ नहीं। तो ये तो था कंडक्शन, और हमने आज बात करी हीट कंडक्शन के बारे में। एक और चीज़ होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्शन। अभी आगे जाके मेटल के बारे में हम सीखेंगे तो उसमें कंडक्टर्स और sorry good conductor bad conductor को देख के ये मत समझ लेना कि बस कंडक्टर की बात हो रही है, जो अच्छा है वो रजनीकांत है, बाकी सब बैड कंडक्टर हैं, तो वो सब चीज़ें नहीं। अभी यार एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ बातें कर लेते हैं। सबसे पहले इसके एग्जाम्पल देख लो। आप अच्छी तरीके से जानते हो कि जब भी सर्दी के मौसम में लोहे या फिर किसी मेटल की कुर्सी में बैठते हैं तो हमें ज़्यादा ठंडा फील होता है, और अगर उसकी जगह पे कोई लकड़ी की कुर्सी होती तो इतना ज़्यादा हमें ठंड फील नहीं होती। ये कंडक्शन का केस है। उसी तरीके से जब आप चाय सुट्टा करने जाते हो तब अगर कोई मेटल का गिलास है, स्टील के गिलास में अगर चाय पीते हो तो इतना आसान नहीं रह जाता आपके लिए चाय पीना, क्योंकि हाथ आपके जलने लगते हैं। लेकिन अगर कुल्हड़ या फिर हुंडे में पियो तो आसानी से पी पाओगे, क्योंकि यहाँ पे एलिमेंट टू एलिमेंट फ़र्क है हीट कंडक्शन के मामले में। अभी किसका ज़्यादा हो रहा है ये साफ समझ में आ रहा है, जिसमें हीट ट्रांसफ़र जल्दी से हुआ वो उतना ही बढ़िया हीट कंडक्टर।
अभी एक चीज़ आपने और देखी होगी कि जिनके नए नए मकान बने होते हैं, स्पेशली गर्मी में, और अगर वो लोग वहाँ शिफ्ट होने जाते हैं और एसी उनके पास नहीं है, तो वहाँ पे भाई साहब रहना हो जाता है एकदम मुश्किल। और उसकी वजह साफ है, जो कंक्रीट है वो जल्दी से हीट ट्रांसफ़र कर देगा और आपके कमरों को एकदम गर्म कर देगा। इसका एग्जैक्टली रिवर्स केस हो जाता है सर्दी में। वही घर इतना आपको कश्मीर नज़र आएगा, कुछ कहने की बात नहीं, दो दो रजाई कम पड़ेंगी। तो ये कंडक्शन के सारे के सारे एग्जाम्पल्स हैं। कुछ और चीज़ें आपने देखी होंगी, नंगे पैर अगर गर्मी के टाइम पे सड़क में चलोगे तो एक टाइम बाद पैर जलने लगते हैं, ये भी कंडक्शन का केस है। आप इस्त्री करते हो, इसे दूसरे सेंस में मत लेना, जो कपड़े प्रेस करते हैं ना उसकी बात हो रही है। तो जो कपड़े की के ऊपर हीट एनर्जी ट्रांसफ़र होती है ना उस प्रेस की वजह से, वो भी कंडक्शन का केस है। और यहाँ पे केस का मतलब है मुकदमा, अरे नहीं नहीं एग्जाम्पल। और इनमें से अगर कोई भी फंस गया एग्जाम में तो आसानी के साथ मेरी बातें आपको याद आएंगी, बातें मतलब बकैती, और आसानी से आप आइडेंटिफाई कर पाओगे वहाँ पे। अब अगली चीज़ पे आ जाओ कन्वेक्शन के ऊपर। कंडक्शन के केस में जो हमने एग्जाम्पल आपको दिखाया था उसमें ऐसा फ्राई पान आपको बताया था जिसमें अंडा फ्राई नहीं हो रहा था, या फिर ऐसा सासपान आप समझ सकते हो जिसमें कुछ भी नहीं है। लेकिन कन्वेक्शन में हमारे पास इधर है पानी, तो अगर इस बारे में देखा जाए कि ये बर्तन किस वजह से गर्म हुआ इस आग के कारण, तो तो कंडक्शन है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि ये पानी तक हीट कैसे पहुंची, तो इसका आंसर कतई कंडक्शन नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आग के साथ डायरेक्ट कांटेक्ट में कौन है, ये मेटल का बर्तन, ना कि पानी। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो अगर कभी भी आपके सामने सवाल बने कि किसी बर्तन के अंदर की चीज़ें किस वजह से गर्म हो रही हैं, तो संवहन मतलब कन्वेक्शन की वजह से, सीधे से आप समझ जाना। वैसे कन्वेक्शन खुद क्या होता है इस बारे में तो हम बात करेंगे ही अभी। अब ये जो बर्तन है, लोहे का मान लीजिए बर्तन है, अब इस तक हीट कैसे पहुंची अभी पूरी राम कथा हम बांट चुके हैं। अब यहाँ इस बर्तन के पास जो भी हीट है इस पानी तक कैसे पहुंचेगी वो समझो। अब पानी है लिक्विड, इसके पार्टिकल कुछ इस प्रकार से दूर दूर अरेंज होंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इनके पास अपनी जगह छोड़ने की क्षमता होगी, जबकि सॉलिड में वो एकदम पास पास है, वो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकते थे। तो इस चीज़ का यहाँ पे फ़र्क है। तो जैसे ही हीट एनर्जी इनको मिलेगी, अब ये इतने बड़े पानी में करोड़ों आपके पास मॉलिक्यूल होंगे। अब इन करोड़ों मॉलिक्यूल में से कोई ना कोई मॉलिक्यूल तो ऐसा होगा ना जो सबसे पहले इस हीट एनर्जी को पकड़ेगा। तो जैसे ही उसको हीट मिलेगी वो ऐसे ऊपर चला जाएगा और उसकी जगह खाली हो जाएगी। और इस खाली जगह को भरने के लिए ऐसा कोई भी मॉलिक्यूल आ सकता है जिसके पास हीट नहीं है, तो वो आ जाएगा, उसको भी हीट मिलेगी, वो भी ऊपर चला जाएगा और उसकी भी जगह को भरने के लिए कोई और मॉलिक्यूल आएगा। और ये प्रोसेस तब तक चलता रहेगा जब तक सारे के सारे मॉलिक्यूल गर्म नहीं हो जाएंगे, यानी कि ये पूरा का पूरा पानी गर्म नहीं हो जाएगा। और ये सेम चीज़ हमने दिखा भी रखी है, जिस भी मॉलिक्यूल को हीट मिलेगी वो ऊपर जाएगा, उसकी जगह लेने के वास्ते आएंगे ठंडे मॉलिक्यूल, उनको भी हीट मिलेगी, वो भी ऊपर जाएंगे, तो बाकी के मॉलिक्यूल आएंगे। और ऐसा कब तक चलेगा? जब तक ये पूरा का पूरा पानी जो है गर्म नहीं हो जाता तब तक। तो अभी ये समझने के बाद मेरे आपसे दो सवाल हैं। सबसे पहला, आपके हाथ में जो गिलास है ना, उस गिलास को अगर आप चढ़ाओगे गैस पे, तो उस गिलास के पास हीट कहाँ से पहुंची, पहले तो ये बताओ। और दूसरी बात, उस गिलास के अंदर जो चाय है उस तक हीट कहाँ से पहुंची, किस प्रोसेस की वजह से, उसका भी बताओ। अगर ये क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया तो सीधा सा इंप्रेशन यही बनेगा कि आप इस series के वास्ते बिल्कुल भी सीरियस नहीं हो। तो ये series series दो बार नहीं बोला है मैंने, ये जो series है वीडियो की, इसके प्रति आप गंभीर नहीं हो, कहने का मतलब ये। तो जो भी पूछा जाए प्लीज़ ईमानदारी से उसका रिप्लाई किया कीजिए। ये जो अभी हमने आपको चीज़ें समझाई उसको और अच्छे से यहाँ पे देख लो। मान लो इस मॉलिक्यूल के पास हीट पहुंची सबसे पहले, ये जाएगा ऊपर, इसकी जगह पे आएगा मान लो ये, ये भी गर्म होके जाएगा ऊपर, उसकी भी जगह पे आएगा ये। तो एक के बाद एक तीन मॉलिक्यूल के पास हीट पहुंच गई। तो अब तीनों किसी ना किसी तरीके से इन चारों तक भी हीट पहुंचा देंगे, और जब ऐसा होगा तो पूरा का पूरा ये जो पानी है गर्म हो जाएगा। और जैसे ही ये पानी गर्म हो जाएगा, आप इसमें डालना ब्लैक कॉफ़ी और पी जाना आराम से। और वो भी किस खुशी में, क्योंकि आपको कन्वेक्शन समझ में आ चुका है अच्छे से। और अभी ये जो कन्वेक्शन है, मतलब मेरी भाषा में बोले तो संवहन, ये नेचुरल में भी होता है, मतलब नेचर में भी होता है, अपने आप बिना हमारे कुछ किए, और अपनी ज़रूरत के हिसाब से हम अपने आप भी इसको करवा सकते हैं, जो कि होता है फोर्स्ड कन्वेक्शन, मतलब जानबूझ के इसको अपने किसी स्वार्थ के लिए करवाना। वैसे बाय डिफ़ॉल्ट नेचर में भी कुछ चीज़ें होती हैं जिनसे ये साबित होता है कि कन्वेक्शन हो रहा है। फॉर एग्जांपल, अगर कहीं पे अलाव जल रहा है और दो चार लोग बैठ के उसको ताप रहे हैं, तो उस अलाव की गर्मी आप तक कैसे पहुँची, इसकी वजह कन्वेक्शन बिल्कुल नहीं है। लेकिन आसपास की जो हवा है, इस तक गर्मी कैसे पहुँची उस आग की वजह से, इसका आंसर कन्वेक्शन है। उसके बाद अगर आपके हाथ में कोई बर्फ़ है तो वो कैसे पिघली, इसका जवाब कन्वेक्शन कतई नहीं है, कंडक्शन है, क्योंकि आपके हाथ की गर्मी उस तक पहुँची। लेकिन अपने आप अगर कोई बर्फ़ पिघली तो इसका सीधा सा जवाब कन्वेक्शन है। उसके बाद है सी ब्रीज और लैंड ब्रीज। अगर आप चाहते हो कि ये सारी चीज़ें मैं एक्सप्लेन करूँ तो कमेंट बॉक्स में डिमांड कर देना। वैसे ज्योग्राफी में ये चीज़ अपने आप आपको बता दी जाएगी इसी series में। लेकिन एक चीज़ समझ लो, चाहे लैंड ब्रीज हो चाहे सी ब्रीज हो, ब्रीज एक साबुन भी आता था पहले और ज़्यादा करके उसको लड़के लोग ही खरीदने पहुंचते थे। अब ऐसा क्यों है ये मुझे क्या पता। तो खैर इसका जवाब होगा कन्वेक्शन। इसके बाद वार्म ब्लडेड एनिमल और कोल्ड ब्लडेड एनिमल, मैंने ही आपको इन दोनों में फ़र्क बताया था। आपको डायलॉग तो याद होगा, मछली जल की रानी है और वो कुछ और भी है। तो खैर उसकी बात नहीं करेंगे। जो वार्म ब्लडेड एनिमल है मतलब हम लोग की तरीके, इनमें जो ब्लड सर्कुलेशन हो रहा होता है उसमें भी कहीं ना कहीं कन्वेक्शन का रोल होता है। तो ये तो कन्वेक्शन के वो सारे एग्जाम्पल थे अभी अभी जो हमने बात की, जो कि नेचर में हो रहे थे। लेकिन अपनी सुविधा के अनुसार भी आप कन्वेक्शन करा सकते हो। कौन-कौन सी सुविधाओं के लिए? जो कार का रेडिएटर है उसमें भी कन्वेक्शन हो रहा होता है, उस तक गर्मी पहुंचती है इसी वजह से। उसके बाद एयर कंडीशनिंग में भी ये काम करता है। वाटर हीटर, बॉयलर जो कि इंडस्ट्री में लगे होते हैं वहाँ पे भी ये काम करता है। कन्वेक्शन ओवन भी आते हैं। वैसे नॉर्मल कर जो ओवन आते हैं उसमें रेडिएशन की वजह से हीट ट्रांसफ़र होता है, आगे बात करेंगे उस पर, लेकिन स्पेसिफिक कन्वेक्शन ओवन भी आ रहे हैं। तो कृपया करके इसके जो ओनर हो वो हाथ उठा दो कमेंट बॉक्स में। तो अगली जो चीज़ है वो है रेडिएशन। ज़्यादा उतावले मत बनिए, अभी इस पे एक मिनट बाद आएंगे। तब तक क्या करेंगे, बकैती, जो कि आपको सुनना पड़ेगा, बहुत काम की हो सकती है। कंडक्शन के केस में हमने ये देखा था कि जितने भी मॉलिक्यूल हैं किसी सॉलिड के, किसी ना किसी को सबसे पहले हीट एनर्जी मिलनी चाहिए, इसके बाद ही वो वाइब्रेट मार मार के बाकी के मॉलिक्यूल तक पहुंचा पाएगा। ठीक उसी प्रकार कन्वेक्शन के केस में जो भी अपना लिक्विड या गैस है, जी हाँ, कन्वेक्शन लिक्विड और गैस दोनों में ही हो सकता है। तो जो भी अपना लिक्विड या गैस है कन्वेक्शन के केस में, उनका कोई मॉलिक्यूल ऐसा ज़रूर होना चाहिए जिसको हीट एनर्जी सबसे पहले मिले, इसके बाद ही वो ऊपर जाएगा और उसकी जगह लेने के वास्ते दूसरा कोई मॉलिक्यूल आएगा।
तो ये चीज़ें अपन देख चुके हैं, लेकिन क्या आपने कभी इतना सा भी दिमाग लगाया है कि मान लो इस मॉलिक्यूल को कभी हीट मिली ही ना होती, या फिर इस मॉलिक्यूल को कभी हीट मिली ना होती और ये ऊपर गया नहीं होता, तो क्या होता? क्या हीट एनर्जी ट्रांसफ़र तब भी हो सकती है जब कोई मॉलिक्यूल उपलब्ध ही ना हो हीट रिसीव करने के लिए, और हीट रिसीव करने के बाद आइदर वाइब्रेट मारने के लिए या फिर ऊपर जाने के लिए, मतलब भगवान के पास नहीं। तो जी हाँ, बिल्कुल इसी चीज़ का जवाब है रेडिएशन, कि अगर मान लो कोई मॉलिक्यूल है ही नहीं हीट एनर्जी रिसीव करने के वास्ते और फिर भी हीट ट्रांसफ़र हो जाए तो इसको कतई ताजुब नहीं मानना है, इसे रेडिएशन कहते हैं। क्योंकि जैसा कि आप लोग को मालूम है कि हमारे जो सूरज चाचू हैं उनसे लेके हम तक जो लाइट एनर्जी है आठ मिनट बीस सेकंड में पहुँच जाती है, मतलब वो एनर्जी जिसकी वजह से दिखता है। लेकिन उस एनर्जी का क्या जिसकी वजह से हमें गर्मी लगती है? तो भाई साहब लाइट पहुँची है ना, उसकी वजह से गर्मी कैसे पहुँच गई? कौन सी वेव इसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है या रे आप कह लो। कमेंट बॉक्स में पूछ चुके हैं पाँच छः बार, आपने बताया भी है, तो जो अभी तक नहीं बताया वो अभी बता दो। तो कुल मिला के अगर शॉर्ट में बात करें तो अगर कोई मॉलिक्यूल है ही नहीं, मॉलिक्यूल नहीं है इसका मतलब मीडियम है ही नहीं, क्योंकि मीडियम जहाँ भी होंगे तो कुछ ना कुछ पार्टिकल या मॉलिक्यूल ज़रूर होंगे। तो अगर मीडियम है ही नहीं और हीट ट्रांसफ़र हो जाए तो ये होगा रेडिएशन की वजह से। और अगर मान लो बीच में मीडियम पड़ भी जाए, जैसे कि यहाँ काफ़ी सारा तो वैक्यूम ही होता है, लेकिन एक टाइम के बाद में एटमॉस्फेयर की लेयरें चालू हो जाती हैं, मतलब मीडियम आ गया, लेकिन फिर भी उस मीडियम को इग्नोर कर दिया जाता है, उससे कोई मतलब ही नहीं है, ना उस पर हीट पहुंचेगी ना वो गर्म होगा, हीट उसके आर पार निकल के हम तक पहुंचेगी। यही होता है आपके रेडिएशन में। तो सूर्य की वजह से जो हमें गर्मी लगती है वो भी रेडिएशन की वजह से होती है। और इसके अलावा जैसा कि हमने अभी बोला कि आप बैठे हो अलाव के आसपास, तो उसकी वजह से जो आसपास की हवा गर्म होगी वो तो कन्वेक्शन की वजह से, लेकिन उसके पास बैठे लोग गर्म हो जाएँगे, ये होगा रेडिएशन की वजह से। तो आग या फिर भट्टी के सामने आपको गर्मी क्यों लगती है? रेडिएशन की वजह से। इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। यहाँ पे बात गर्मी लगने की हो रही है, इस कॉम्प्लीमेंट के बारे में कतई नहीं। तो अंत में अगर तीनों चीज़ों के ऊपर एक साथ बात करें तो एक कॉमन एग्जाम्पल ले लो यार। आप इस अलाव से इस पानी को गर्म कर रहे हो, तो इस आग की वजह से जो आपको गर्मी लगेगी वो रेडिएशन की वजह से, अभी हम बात कर चुके हैं। और ये जो बर्तन है ये गर्म होगा कंडक्शन की वजह से, इस बर्तन के अंदर का जो पानी है ये गर्म होगा कन्वेक्शन की वजह से। तो ऐसा नहीं है कि तीनों चीज़ें एक साथ एग्जिस्ट कर नहीं सकती।
अभी भी नहीं समझ में आया बर्तन वाली कहानी, तो ये देखो, अगर यहाँ पे कोई बेकलाइट या प्लास्टिक नहीं है और ऐसे पकड़े रहोगे तो एक ना एक टाइम बाद गर्म फील करोगे और ज़्यादा बहादुर बने तो जल भी जाओगे। इससे ये साबित होता है कि इधर कंडक्शन भी हो रहा है। अभी देखो इन तीनों में सबसे ज़्यादा तेज कौन है, सबसे ज़्यादा धीमा कौन है, तो अभी तक वैसे आप समझ चुके हो, लेकिन फिर भी बताना ज़रूरी है। सबसे तेज प्रोसेस है रेडिएशन, क्योंकि जैसे ही आप आग के पास आए आपको तुरंत गर्मी लग गई और इसके बाद ये पानी गर्म हो गया और इसके भी बाद आप जल गए। कंडक्शन जो प्रोसेस है वो सबसे स्लो है, कन्वेक्शन उससे तेज है और सबसे तेज है रेडिएशन। अब यहाँ पे ये मत बोलना कि भाई साहब पहले बर्तन गर्म हुआ तब जाके ये पानी गर्म हुआ, होता ऐसा ही है, लेकिन कंडक्शन स्लो नहीं होता। तो आप पहले जलने चाहिए थे, ये पानी बाद में गर्म होना चाहिए था, ऐसा भी तो होता है ना। अभी इस रेडिएशन के एग्जाम्पल देख लेते हैं। माइक्रोवेव ओवन ज़्यादा करके आज भी रेडिएशन के ऊपर काम करते हैं। यकीन नहीं होता, समोसा दो चार लगा देना उस पर और ऑन कर देना, ना तो आप उसमें आग जला रहे हो और ना ही समोसा कोई लिक्विड है कि इसके मॉलिक्यूल उठ के ऊपर चले जाएंगे, फिर भी गर्मी लग रही है, मतलब रेडिएशन इन्वॉल्व है। उसके बाद जो सूरज से अपने को गर्मी लगती है वो भी रेडिएशन का एग्जाम्पल है। जो वहाँ से यूवी रेडिएशन चल के यहाँ आ जाती है, कौन सी आती है ये आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। सारी नहीं आती क्योंकि ऊपर कौन बैठा है, ओजोन लेयर बैठी है, जिसका कि दिवस मनाया जाता है 16 सितंबर को हर साल। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट यूरेनियम 238 का जो रेडियो आइसोटोप है, इससे अल्फा रेडिएशन जब निकलेगी तो थोरियम 234 में बदल जाएगा। ये भी हुआ किसकी वजह से, रेडिएशन के कारण। अभी एमसीक्यू ज़्यादा है नहीं, फटाफट से कर लो सॉल्व। अभी किसके वास्ते मीडियम नहीं चाहिए तो रेडिएशन, बाकी सब में मॉलिक्यूल जरूर चाहिए, चाहे वाइब्रेट मार के एनर्जी भेजने के लिए, चाहे खुद ऊपर जाके। मॉलिक्यूल तो चाहिए, लेकिन रेडिएशन में ऐसा कुछ नहीं है। एक सौ पंचानवे आप बताओ, क्योंकि वी ए <clears throat> हवा में साउंड की वेलोसिटी है, वी डब्ल्यू पानी में और वी एस स्टील में। सबसे ज़्यादा किस में होगी, सबसे कम किस में, ऑर्डर आप चाहो तो बता सकते हो। वैसे चाहना क्या है आपको बताना ही है।